नमस्कार दोस्तों, तो आज हम एक और पोर्टफोलियो को रिव्यू करेंगे। तो जिनका ये पोर्टफोलियो है इनका एज है 35 इयर्स एंड बाय प्रोफेशन ये एक Doctor है। तो इन्होंने स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया है जनवरी 2022 से as my father in law had suggested. तो इनके फादर इन लॉ ने जो कंपनीज में या आप कह सकते हो स्टॉक्स में ईटीएफ्स में सजेस्ट किया इनको, तो वहाँ पे इन, इन्होंने इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट किया। सबसे पहला है एसबीआई का ईटीएफ निफ्टी 50 का, then है एमसीएक्स एंड उसके बाद है पीएफसी यानी कि पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन। एंड उसके बाद इन्होंने कुछ अपना जो एक्सपीरियंस है एंड अपनी जो लर्निंग्स है वो भी हमारे साथ शेयर किए हैं। I was not satisfied with my investment strategy and wanted to learn about it. And I started reading the news and was looking for good educational videos. My quest ended in March 2022 when I started watching your channel Learn to Invest and Guide to Investing. तो सबसे पहले तो again thank you for your kind feedback. तो उसके बाद दोस्तों इन्होंने कुछ लेसन्स हमारे साथ शेयर किया जो कि इन्होंने हमारे वीडियोस देखकर इनके जो फादर इन लॉ है तो उनसे सीखा है। The first is do the market is not for greedy people. Then the second is invest only spare money in the market. Don't take loan and invest. Don't invest in any tips from anyone. Do your study before investing. Sixth is create a balanced and diversified portfolio to maximize the profit and minimize the loss. Buy on dips. Only money can make more money, so save and invest to grow your money. Buy right and sit tight, have patience and conviction. And last is don't look at your portfolio daily, you will make mistakes. तो बेसिकली काफ़ी सारे जो प्रैक्टिकल लर्निंग्स है इन्होंने हमारे साथ शेयर किए हैं। चाहो तो दोस्तों आप अपना जो लर्निंग है स्टॉक मार्केट से वो भी कमेंट करके बता सकते हो। उसके बाद इन्होंने बताया है दैट, uh, कुछ स्टॉक्स को ये कट डाउन करना चाहते हैं, लाइक जो ईटीएफ में इन्होंने निवेश किया है उससे, then MCX and PFC से ये एग्जिट होना चाहते। इनके पास, uh, अभी ह्यूज अमाउंट तो नहीं है इन्वेस्टमेंट करने के लिए, बट जितना भी एक्स्ट्रा इनके पास आएगा तो वो इन्वेस्टमेंट ये करेंगे स्टॉक मार्केट में। ओके, तो चलिए दोस्तों अभी देख लेते हैं कि कैसा इनका पोर्टफोलियो है एंड कैसे इस पोर्टफोलियो को और भी बेटर बनाया जा सकता है। सो, इन्वेस्टमेंट की अगर बात करें तो 1,79,000 का इन्वेस्टमेंट है। करेंटली पोर्टफोलियो का साइज 1,77,000 का है। इनको अभी अपने पोर्टफोलियो के ऊपर 1% का भी लॉस नहीं हो रहा है, 1500 का लॉस है। एंड इनके पोर्टफोलियो में टोटल 19 स्टॉक्स हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो सबसे पहला जो कंपनी इनके पास है ये है एशियन पेंट, 9000 का इन्वेस्टमेंट है, 6% का लॉस है। बट कंपनी काफ़ी स्ट्रॉन्ग, काफ़ी अच्छा इन्होंने पिक किया है, तो लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करना चाहिए क्योंकि रिस्क काफ़ी कम है and consistent company and market leader company है। नेक्स्ट कंपनी ए डब्ल्यू एल यानी कि अदानी विलमार, एंड इधर पे इन्होंने 2300 का इन्वेस्टमेंट किया है, 81% का काफ़ी बड़ा प्रॉफिट, बट एलोकेशन इन्होंने कम प्रोवाइड की है तो 1900 का प्रॉफिट इनको हो रहा है। तो अदानी ग्रुप के मुझे जो ज़्यादातर कंपनीज है उनका वैल्यूएशन बहुत हाई लगता है एंड इस टाइम पे अगर देखा जाए तो मुझे अदानी विलमार का भी वैल्यूएशन काफ़ी हाई लग रहा है, बट इन्होंने काफ़ी अच्छे लेवल पे इन्वेस्टमेंट कर दिए 390 के लेवल पे। आज के दिन तो 700 के ऊपर स्टॉक जा चुका है। तो आपने क्योंकि अच्छे लेवल पे इन्वेस्टमेंट किए एंड एलोकेशन भी बहुत ही कंट्रोल में, तो आप इस कंपनी को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो।
नेक्स्ट है बजाज फाइनेंस, 18,600 का इन्वेस्टमेंट, 3% का लॉस इनको हो रहा है। कंपनी बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, बहुत ही अच्छा है, क्वालिटी कंपनी है। एंड नॉर्मली हम लोग को क्या देखने को मिलता है दैट जब एक कंपनी बहुत बड़ा बन जाता है, हाथी के जैसा साइज उसका बन जाता है, तो धीरे-धीरे क्या होता है कि जो कंपनी का सेल्स है वो यहाँ पे स्लो हो जाता है, क्योंकि एक बहुत बड़े बेस के ऊपर उस कंपनी को ग्रोथ शो करना पड़ता है। बट बजाज फाइनेंस एक हाथी जैसा कंपनी है, बट फिर भी जो सेल्स ग्रोथ है वो आपको बहुत ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा। Mid cap small cap companies के जो ग्रोथ है उसके साथ भी ये कंपनी कंपीट कर लेता है। बहुत ही अच्छा company, quality company, fintech company है, तो लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करना चाहिए। नेक्स्ट इनके पास है दीपक नाइट्राइट एंड इधर पे 12,300 का इन्वेस्टमेंट है, 7.6% का अभी तो लॉस है, बट अच्छा एंड ग्रोइंग कंपनी है, लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू आप कर सकते हो। काफ़ी सारे प्रोडक्ट में मार्केट लीडर है एंड, uh, अगर देखोगे तो क्या चल रहा है, मैनेजमेंट भी काफ़ी अच्छा है, तो काफ़ी सारे पॉजिटिव पॉइंट है दीपक नाइट्राइट में, तो you can continue for long term. Then दोस्तों इनके पास कंपनी दिव्यानी इंटरनेशनल 1192 का इन्वेस्टमेंट है, 5% का प्रॉफिट इनको हो रहा है। अभी अगर दिव्यानी की बात करें तो इस कंपनी का जो लास्ट क्वार्टर का रिजल्ट था तो वो आपको काफ़ी अच्छा ही देखने को मिलेगा, क्योंकि सेल्स में जो है हम लोग को 36% का ग्रोथ एंड प्रॉफिट में 32% का ग्रोथ देखने को मिला है, तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट कंपनी ने पोस्ट किया है। बट स्टिल अगर वैल्यूएशन की बात करें तो 111 के वैल्यूएशन पे पी पे स्टॉक ट्रेड हो रहा है, तो थोड़ा सा हायर वैल्यूएशन है, बट हायर वैल्यूएशन क्यों शो हो रहा है, क्योंकि अगर देखोगे तो लास्ट चार क्वार्टर के अंदर एक क्वार्टर में यानी कि लास्ट जून 2021 वाला जो क्वार्टर था वहाँ पे लॉस था, तो उसी लॉस के चलते आपको पी इतना ज़्यादा देखने को मिलेगा। जैसे ही नेक्स्ट क्वार्टर यानी कि जून का रिजल्ट आएगा तो पीई रेशियो 111 से काफ़ी कम हो जाएगा। तो ग्रोइंग कंपनी है, सेक्टर बहुत अच्छा है, तो मेरे हिसाब से आप कंपनी को लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हो। नेक्स्ट है हैप्पीएस्ट माइंड एंड इधर पे 4800 का इन्वेस्टमेंट, 11% का लॉस इनको हो रहा है, but good and growing company है, काफ़ी अच्छा कंपनी है, लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करना चाहिए। नेक्स्ट है H D F C bank and 6400 का इन्वेस्टमेंट है, 7% का इनको हो रहा है प्रॉफिट, अच्छा कंपनी है एंड काफ़ी लो रिस्क कंपनी है, स्ट्रॉन्ग कंपनी, मार्केट लीडर है, तो लॉन्ग टर्म के लिए H D F C bank को भी आप कंटिन्यू कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट इनके पास कंपनी I T C and यहाँ पे 1200 का इन्वेस्टमेंट इन्होंने की है, 6% का इनको हो रहा है प्रॉफिट। अभी देखिए एक सिंपल सा लॉजिकल आंसर मैं आपको आईटीसी के रिलेटेड देना चाहूँगा। आईटीसी का जाके अगर आप लास्ट पाँच साल का चार्ट देखोगे तो आपको पंद्रह परसेंट का नेगेटिव रिटर्न देखने को मिलेगा, तो पाँच साल से कोई पॉजिटिव रिटर्न कंपनी का नहीं है। ओके, एंड अगर मान लेते कि जो फ्यूचर का पाँच साल होगा, ओके नेक्स्ट फाइव ईयर जो होगा, वहाँ पे आईटीसी का स्टॉक अगर डबल भी हो जाता है तो आपका जो 1200 का इन्वेस्टमेंट है वो 2400 का होगा। एज सच अगर देखोगे तो पोर्टफोलियो बेसिस पे कोई ज़्यादा बहुत बड़ा फर्क नहीं आने वाला है। तो सिंपली जब आप आईटीसी को होल्ड करते हो अपने पोर्टफोलियो में तो आपको आईटीसी को ट्रैक करना पड़ेगा, इसकी अर्निंग को भी ट्रैक करना पड़ेगा एंड आईटीसी के साथ साथ सेक्टर के बाकी कंपनीज को भी ट्रैक करना पड़ता है। ऐसा नहीं कि हमने किसी एक कंपनी में निवेश करते हैं एंड उसी को हम देखेंगे, उसका रिजल्ट देखना पड़ता है, साथ ही साथ उस सेक्टर के बाकी कंपनी के साथ भी उसको कंपेयर करना पड़ता है, तो तब जाके हम लोग को पता चलता है कि एक्चुअली में कैसा रिजल्ट है।
तो मेरे हिसाब से आप चाहो तो नंबर ऑफ स्टॉक्स को थोड़ा सा और फोकस्ड बनाने की कोशिश कर सकते हो, जिससे आपको ज़्यादा स्टॉक को ट्रैक नहीं करना पड़े। जैसे आप doctor हो तो टाइम ऑब्वियसली आपके पास बहुत ही कम होगा, तो ऐसे करके आप पोर्टफोलियो को थोड़ा और फोकस्ड बना सकते हो। बाकी अगर रखेंगे तो भी कोई ज़्यादा इशू नहीं है, बट मैं ट्रैकिंग की बात कर रही हूँ यहाँ पे। नेक्स्ट है जुबिलेंट फूड, पाँच हज़ार का इन्वेस्टमेंट एंड 1.6% का प्रॉफिट इनको हो रहा है। गुड एंड ग्रोइंग कंपनी है, चाहो तो आप होल्ड कर सकते हो। देखते हैं अभी रिजल्ट कैसा आता है, अभी तक रिजल्ट आया नहीं है कंपनी का, but it is a good company and sector बहुत अच्छा है। नेक्स्ट है मैरिको एंड 1470 का इन्वेस्टमेंट है एंड 7% का इनको हो रहा है प्रॉफिट। तो अच्छा कंपनी मैरिको, बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी, काफ़ी बड़ा मल्टी बैगर कंपनी है। बट साथ ही साथ मैरिको में अभी जो आपको ग्रोथ है वो शायद से काफ़ी स्लो टाइप का देखने को मिले, क्योंकि आप कह सकते हो कि मैरिको काम करता है हेयर ऑयल के सेगमेंट में एंड वहाँ पे अगर देखोगे तो पेनिट्रेशन जो है ऑलरेडी काफ़ी बढ़ चुका है एंड इंडिया में बहुत सारे लोग या ज़्यादातर जो लोग हैं वो हेयर ऑयल यूज़ करते हैं। तो पेनिट्रेशन क्योंकि काफ़ी कम है तो आपको सेल्स में एंड प्रॉफिट में काफ़ी यहाँ पे आप कह सकते हो कम ग्रोथ देखने को मिल सकता है, सिंगल डिजिट में हो सकता है ग्रोथ आए। तो इससे बेटर कंपनीज आपको मिल जाएंगे अगर आपको ज़्यादा अच्छा यहाँ पे रिटर्न चाहिए तो उनके ऊपर भी आप चाहो तो फोकस कर सकते हो। ओके, मैरिको के बाद दोस्तों नेक्स्ट इनके पास कंपनी है M C X। And M C X की अगर बात करें तो बिजनेस मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगता है। मोनोपोली कंपनी अगर आप कमोडिटी डेरिवेटिव के अंदर अगर देखोगे, ओके, तो M C X is a good company, but साथ ही साथ अगर हम बिजनेस की बात करें तो बिजनेस में ऐसा बहुत ज़्यादा कुछ ग्रोथ नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर देखोगे तो 2011 में या 2012 में, 2012-13 का यार आप पकड़ लो एंड वहाँ पे कंपनी का सेल्स अगर देखोगे तो आपको 500 करोड़ का देखने को मिलेगा, ओके, 2011 एंड 12। एंड आज के दिन अगर देखोगे कंपनी का सेल्स तो वो आपको 360 करोड़ के आसपास देखने को मिलेगा 2022 में, ओके। तो आप समझ सकते हो कि लास्ट 12 साल 10 साल में कंपनी का सेल्स ही ग्रो नहीं हुआ, बिजनेस ग्रो नहीं हुआ। तो इस वजह से इससे बेटर ग्रोथ वाले कंपनीज आपको मिल जाएंगे। हालांकि I think Rakesh Jhunjhunwala भी इन्वेस्टेड है इस कंपनी में, तो उनको लगता है कि कुछ अच्छा हो सकता है फ्यूचर में जाके, तो उस वजह से उन्होंने निवेश किया। बट अगर उस क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं पता है कि आपने क्यों निवेश किया तो मेरे हिसाब से आप एग्जिट हो सकते हो। ऐसा नहीं कि 12% का लॉस हो रहा है तो प्रॉफिट मिलेगा तो ही एग्जिट होगा। मेरे हिसाब से आप वैसे किसी कंपनी में ये पैसा डाल सकते हो जो आज के दिन 12% से ज़्यादा डाउन है, 20% या 25 या 30% डाउन है। लाइक एमसीएस से काफ़ी अच्छे एंड क्वालिटी कंपनी सबको मिल जाएंगे। Like H D F C bank की बहुत डाउन है, टी सी एस इन्फोसिस काफ़ी डाउन है, एशियन पेंट काफ़ी डाउन है, then Divi's lab काफ़ी डाउन है, डिमार्ट काफ़ी डाउन है, टाइटन काफ़ी डाउन है, एस्ट्रल काफ़ी डाउन है। तो इससे क्वालिटी वाले कंपनीज आपको मिल जाएंगे जहाँ पे आप एवरेज कर सकते हो या फ्रेश इन्वेस्टमेंट कर सकते हो ये पैसा, ओके। Then दोस्तों नेक्स्ट कंपनी जो है इनके पास ये है एनटीपीसी। नॉर्मली मैं जो यहाँ पे गवर्नमेंट के कंपनी से वहाँ पे निवेश नहीं करता हूँ, क्योंकि एक तो वहाँ पे वैल्यूएशन ज़्यादा मिलता नहीं है, दूसरी चीज़ जो है वहाँ पे ग्रोथ काफ़ी कम होता है, ओके। इस कंपनी का 10 साल का सी ए जी आर रिटर्न अगर देखोगे तो वो जस्ट आपको 2% देखने को मिलेगा, 5 साल का है 3% एंड 3 साल का एवरेज रिटर्न है 5%। तो इतना रिटर्न तो आपको गारंटीड सेविंग्स अकाउंट में ही मिल जाएगा, ओके। तो एफडी को ही बीट नहीं कर पाया कंपनी ने, तो निवेश करके मुझे नहीं लगता ज़्यादा कुछ फ़ायदा है। तो जितना प्रॉफिट मिलता वो लेके मैं निकल जाता।
नेक्स्ट इनके पास कंपनी पी एफ सी यानी कि पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन। तो ये कंपनी अगर देखोगे तो आपको ग्रोइंग कंपनी देखने को मिलेगा। सेल्स ग्रो हुआ है लॉन्ग रन में एंड प्रॉफिट भी ग्रो हुआ है, बट रिटर्न कुछ बना नहीं है। आज से 10 साल पहले या 12 साल पहले 2010 में कंपनी का स्टॉक का प्राइस 110 था, आज भी स्टॉक का प्राइस 110 पे ही आपको देखने को मिलेगा। तो स्टॉक ही ग्रो नहीं हुआ, लास्ट 10-12 साल में कोई वेल्थ जनरेशन ही यहाँ पे हुआ नहीं है। तो मेरे हिसाब से इससे बेटर कंपनीज आपको मिल जाएंगे बाजार में, तो बेटर है कि आप वहाँ पे फोकस करें। उसके बाद ये पिडिलाइट एंड 8000 का इन्वेस्टमेंट है एंड 1.8% का लॉस है, बट कंपनी बहुत अच्छा है, लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करना चाहिए। नेक्स्ट है प्रिंस पाइप एंड इधर पे 5300 का इन्वेस्टमेंट है, 5% का लॉस है, but it is a good and growing company, तो इसको भी लॉन्ग रन के लिए आप होल्ड कर सकते हो। देन इनके पास रिलैक्सो एंड इधर पे 6200 का इन्वेस्टमेंट है, अभी इनको लॉस हो रहा है बट कंपनी काफ़ी अच्छा है, तो लॉन्ग टर्म के लिए आप कंटिन्यू कर सकते हो। देन काफ़ी बड़ा या सबसे बड़ा जो इन्वेस्टमेंट इन्होंने की है तो निफ्टी फिफ्टी के इंडेक्स में की है, ईटीएफ में की है एंड इधर पे 2% का इनको हो रहा है इस टाइम पे लॉस। अभी देखिए ये टोटली आपका इंडिविजुअल कॉल है, मैं ये नहीं बता सकता कि ये खराब ही अच्छा है, ये इंडिविजुअल कॉल है कि आप कितना रिस्क लेने के लिए तैयार हो। निफ्टी फिफ्टी का जो इंडेक्स है या ईटीएफ है, इधर पे रिस्क बहुत कम है, ओके, आपको ज़्यादा कोई ट्रैक नहीं करना पड़ेगा एंड आप कह सकते हो कि ज़्यादा कुछ नॉलेज की ज़रूरत नहीं है, तो उसके लिए ये बिल्कुल सही है, कोई ज़्यादा रिस्क नहीं है। लॉन्ग रन में एक अच्छा सी एच आर रिटर्न मिल जाता है, 12-13% का या 14% का रिटर्न मिल जाता है। तो अगर आपको ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है तो सही है, बट अगर आपको थोड़ा बहुत नॉलेज है स्टॉक्स के बारे में, कंपनीज़ के बारे में, तो बेटर ये है कि ये पैसा यहाँ पे थोड़ा सा कम करके एलोकेशन वो आप किसी अच्छे एंड कंसिस्टेंट कंपनी में डाल सकते हो, जो कि अभी इस मार्केट करेक्शन में काफ़ी गिर चुके हैं। नेक्स्ट है टाटा पावर, 7100 का इन्वेस्टमेंट, 2% का इनको हो रहा है लॉस, बट अच्छा एंड ग्रोइंग कंपनी है तो ये can continue. And उसके बाद है विप्रो, 4600 का investment and zero point nine percent का प्रॉफिट इनको हो रहा है, तो ये भी अच्छा कंपनी है, तो लॉन्ग टर्म के लिए इसको भी आप होल्ड कर सकते हो। सो, दोस्तों ये था इनका पूरा पोर्टफोलियो। तो आपके हिसाब से ये पोर्टफोलियो कैसा था एंड इस पोर्टफोलियो में क्या कुछ और चेंजेस किया जा सकता है एंड कैसे इस पोर्टफोलियो को और भी बेटर बनाया जा सकता है, आप चाहो तो कमेंट करके बता सकते हो। अगर इनकी जगह मैं होता तो बहुत सारे कंपनी से एग्जिट हो जाता, लाइक जो एम सी एक्स का पैसा वो मैं निकाल लेता, देन पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन का, एन टी पी सी का पैसा मैं निकाल लेता, आई टी सी एंड मैरिको, ये जो दो कंपनीज का इन्वेस्टमेंट है दोनों को मिला के किसी एक अच्छी एफ एम सी कंपनी में निवेश करता जहाँ पे ग्रोथ थोड़ा सा अच्छा है। लाइक एग्जाम्पल के लिए अगर बताएं तो वी बी एल में ग्रोथ काफ़ी अच्छा रहा है, तो अगर वहाँ पे हम लोगों को गिरावट देखने को मिले नियर टर्म तो वहाँ पे शिफ्ट हुआ जा सकता है। देन अगर यहाँ पे जो पैसा और निका यहाँ पे निकलेगा वो कंपनीज़ को सेल करके जो गवर्नमेंट की कंपनीज़ है वो कंसिस्टेंट कंपनी में डाला जा सकता है, like Asian Paint, Berger Paint, example already मैंने आपको दे दिया है। एंड जो ई टी एफ है, ओके, जो ई टी एफ है तो वहाँ से एलोकेशन में होता तो थोड़ा कम कर लेता, क्योंकि मुझे पता है कि जो कुछ अच्छे एंड कंसिस्टेंट कंपनीज है वो लॉन्ग रन में जो निफ्टी फिफ्टी का रिटर्न है उसको बीट कर देंगे। लाइक एशियन पेंट या बजाज फाइनेंस की अगर बात करें या डीमार्ट या डिवीज लैब या टाइटन, ये कंपनीज ने लॉन्ग टर्म में निफ्टी फिफ्टी को इंडेक्स को बीट किया है, तो शायद से इधर पे आपको ज़्यादा रिटर्न मिल सकता है। या पॉलीकैब एक बहुत अच्छा कंपनी जो कि अभी तो मिड कैप है बट आगे जाके लार्ज कैप बन सकता है, तो वैसी कंपनी को आप स्टडी करने के बारे में सोच सकते हो। बाकी आप हमारा जो मेन चैनल है उसको भी तो आप जैसे कि आपने बताया कि फॉलो करते हो, वहाँ पे आप डेली बेसिस पे जो अच्छे कंपनीज उनके बारे में डिस्कस करते हैं, तो वहाँ से भी आपको आइडियाज़ मिल जाएंगे। तो चलिए अभी देख लेते हैं कि लॉन्ग रन में ये अपने पोर्टफोलियो के थ्रू कितना वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं। हालांकि कितना और इन्वेस्टमेंट करेंगे वो तो इन्होंने डायरेक्टली बताया नहीं है, बट अभी का जो इन्वेस्टमेंट है वो है one lakh seventy seven thousand rupees का एंड एक्सपेक्टेड रिटर्न अगर हम यहाँ पे ले रहे हैं एट्टीन परसेंट का, बट अभी एट्टीन नहीं लेना चाहिए क्योंकि इनका जो ज़्यादा एलोकेशन है वो तो आप कह सकते हो कि ई टी एफ में देखने को मिल रहा है। तो अगर सिक्सटीन परसेंट का हम लेते हैं, ओके, अगर आप चेंज करोगे एलोकेशन को तो एट्टीन परसेंट लिया जा सकता था। तो सिक्सटीन परसेंट के साथ अगर हम कैलकुलेट करते तो आफ्टर टेन ईयर जो पोर्टफोलियो का साइज़ है ये सेवन पॉइंट एट लाख का बनेगा एंड आफ्टर फिफ्टीन ईयर जो पोर्टफोलियो का साइज़ है इस इन्वेस्टमेंट के साथ वो सोलह लाख का बन जाएगा। बट अगर यहाँ पे रिटर्न को थोड़ा सा और बढ़ा दे, एट्टीन परसेंट कर दे, तो दो परसेंट और अगर इंक्रीज करते तो सोलह लाख से इक्कीस लाख का जो वेल्थ है ये क्रिएट कर सकते आफ्टर फिफ्टीन ईयर्स, जब इनका एज पचास साल का हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आज का हमारा Portfolio Review का वीडियो। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर देना। नीचे आपको Upstox का लिंक मिल जाएगा, चाहो तो उसके थ्रू आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो एंड हमारा जो प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप है उसको ज्वाइन कर सकते हो फॉर लाइफ टाइम, जहाँ पे आपको कोई कॉल और टिप नहीं मिलेगा। मेरे जो खुद के short term and risk free trade होंगे वो मैं आपके साथ शेयर करता जाऊँगा फॉर लाइफ टाइम। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.